प्रोग्रामिंग जो है बहुत आसान है पर इंटर्विव निकालना बहुत टुफ है, क्यों इंटर्विव निकालना टुफ है क्योंकि पैसे बहुत मिलते हैं, सब लोग सीख जाएंगे, सब को इतने मिल जाएंगे तो कैसे चलेगा, तो जान बूच कर जावास्क्रिप्ट जटल जटल सवाल यानि यह difficult difficult questions पूचते हैं, but worry not, मैं क्या गरता हूँ, आपके लिए 10 वो questions लिष्ट कर देता हूँ, जिसको अगर आपने समझ लिया, रटा नहीं, समझ लिया, तो इसके around सारे questions आप बना सकोगे, और JavaScript interview निकालना relatively बहुत easy हो जाएगा आपके लिए, तो पह आपसे API नहीं पूच रहे, set time out तो समझना ही है, लेकिन ज़्यादा जरूरी है क्या आपको event loop समझ में आता है, क्योंकि JavaScript में event loop एक बहुत ही खतरना concept है, और उसको टेस्ट करने, उसकी understanding को टेस्ट करने का तरीका है, set time out, और इसी में आजकर एक नया चीज डाल देते हैं, जिसमें promise.resolve भी डाल देते हैं, अब बताये किसका output आएगा, कैसा आएगा, क्योंकि वो ध्यानना चाहते है, क्या आपको micro task में आता है, तो अगर आपको event loop के understanding है, अगर आपको micro task के understanding है, तो आप इस तरह के questions को solve कर सकते हैं, क्योंकि देखिए, सिर्फ output नहीं बताना है, आप अपने java script files को कहां रखोगे, head में रखोगे, body के end में रखोगे, कहां रखोगे, async यूज करोगे यूज करोगे, again, हम क्या करते हैं, हम keywords और right answer के चक्करें फर्स जाते है, जबकि question पूछने वाला ये नहीं जानना चाहरा है, कि आपको async और differ का अंतर पता है कि नही blocking होती है, ये कैसे काम करता है, और इसके कारण आपको HTML को अलग, CSS को अलग और JavaScript को अलग अलग जगा रखना चाहिए, किसको head में, किसको body में, किसको end में, किसको delay load, किसको defer, किसको async, ये समझने के लिए पहले ये समझना जरूरी है कि critical rendering path क्या होता है, तो जब ये question आप से critical rendering path सोचना, समझना और reason करना आता है कि नहीं, उसके बाद एक नया question आया है, market में, जो काफी पूछा जाता है, जिसको कहते है, let, const और where में difference बताईए, again, आपको snippet दिया जाएगा, आपको पूछा जाएगा, कि इसका output क्या आएगा, इसमें error आएगा, तो const error आएगा, reference error क्या error आएगा, इस error से हम क्या समझते हैं, तो कही बार आप क्या करते हो, आप यह trick questions रट लेते हो, आपको trick लगता है, इस question में, इसलिए, क्योंकि obviously हर दिन यह use होता नहीं, यह सचा है, कि जो भी हम बात कर रहे है, इन चीजों का daily usage बहुत कम है, लेकिन high paying jobs में filter करने के लि करता है, टीडीजी क्या होता है, यह चीजे सुनना, समझना और बता पाना बहुत जरूरी है, अगर आप उस, उन concept को समझ जाओगे, तो let, const, where कैसे काम करता है, उसके trick questions कैसे होते हैं, वो आप solve कर पाओगे, इंटर्वीव के पहले आपको इन concept को थोड़ा revise करने की जरूर करो कि यह कैसे काम कर रहा है, और उसका answer closure होगा, और या तो आपको बोला जाएगा कि एक example लेके समझाए कि closure कैसे काम करता है, closure पे इतना जोर क्यों है, closure के case में अलग चीज़ है, let, const, where के trick questions साइद इतने use ना हो, critical rendering path जिसके बारे हमने बात की है, वो एक बार setup हो जाता है, तो आपको daily use नहीं पड़ता है, बर closure ऐसी चीज़ है, जिसका use आपको हर दिन करना पड़ता है, शायद आप उसको देख नहीं रहे हो, तो यहाँ interview और यही समझना चारा है कि क्या आप closure का usage समझ के करते हो, और क्या आप उसके usage को अपने मन अनुसार कर सकते हो कि नहीं, त तो फिर मुश्किले होने लगती है, तो closure समझना उसको debugger में देख पाना, debugger में भी closure दिखता है कि कौन सा value इस scope के अंदर है, क्यूं है, तो वो चीज़े आप समझ पाओ, दिखा पाओ, समझा पाओ, तो बहुत अच्छा होगा आपके closure के understanding के लिए और इस तरह के interview questions के लि reduce का, क्या आप compose समझते हो, क्या आप करिंग समझते हो, क्या आप examples इन चीजों को समझा सकते हो, क्या आप इनका usage दिखा सकते हो, तो pure function के questions भी पूछे जाते है, again, ज़रूरी नहीं कि हर beginner को ये question पूछा जा लेकिन कहीं पर अगर ये question आ जाए, specially polyfill लिखना map का filter का reduce का is quite common, तो एक बार practice करके चले जाना चाहिए, इससे क्या है, इससे आप खुद के दिमाग में भी map, filter और reduce के magic को हटा रहे हो, आप बोलो, कोडी तो है, बस एक program में लिखा हुआ, एक higher order function में लिखा गे है इस चीज को, in fact, जब आप code लिख रहे हो, अगर machine coding round भी कर रहे हो, और या इससे किसी भी question पर एक deep video चाहिए, तो comment में जरूर बोलना कि भाया, ये वाला topic समझा दीजे, और मैं समझा दूँगा, sixth है हमारा सबसे प्यारा JavaScript का राज दोलारा this, यार this तो बहुत confusing है, जावास्किप्ट में उसके इतने सारे rules है, याद रखना मुश्किल है, हमेशा call, bind, apply, call, bind, apply के अपने implementation, एक दूसरे से implementation, इस तरहे questions बहुत होते हैं, फिर से मैं कहूंगा, ये वैसे questions है, जो कभी भी use नहीं होते है, आप इतने सारे app लिख लोगे, शायदी कभी आपको call, bind, apply के जरुत पड़ेगी, जब तक आप खुद का library, या खुद का कुछ implementation लिख पड़ता है, खास कर अगर आप framework, code लिख रहे हो, react वगरा का, तो बहुत ही rare use है, पर क्या करोगे, interview है, समझ के जाना पड़ेगा, एक दो questions बना के जाना पड़ेगा, कि आखिर call, bind, apply होता क्या है, this कैसे काम करता है, this keyword कैसे explain करते है, arrow function में क्या होता है, जब this में कुछ नह क्योंकि अपना relevance कैसे बताए कि यार मुझे JavaScript बहुत आती है, मैं कैसे दिखा हूँ आपको कि मुझे बहुत आती है, जब तक मैं आपसे बेतु के दोचा सवाल ना पूछो जो आपको शायद जिन्दगी में कभी ज़रूत ना पड़े, बट है interview तो है, पढ़ लेना, त्या इस तरह कि ताकि आपको ये समझाने आना पड़े कि मैं ये choice क्यू ले रहा हूँ, आज कल ये भी पूछते है कि Next.js और Gatsby में चुनना हो, Next.js और React में चुनना हो, तो क्या चुनोगे, कब चुनोगे, कैसे चुनोगे, ताकि आप SSG versus SSR versus SPA, ये सब समझ सको, समझा सको, छ तो छोड़ी छोड़ी इस चीज़े पता होनी चाहिए आपको, इसके अलाव अगर आप React developer का interview दे रहे हो, तो Virtual DOM, Reconciliation ये सब terms आपको थोड़ी थोड़ी समझ माने चाहिए, ऐसा नहीं कि आप Reconciliation का पूरा algorithm आपको लिखने बोला जाएगा, आपको लिखने बोला जाएगा क्या बोल दी है, ऐसा नहीं होना चाहिए, एट्थ है Prototypical Inheritance, अब मुझे लगता है ये सवाल कम पूछा जाना चाहिए, लेकिन फिर भी जो बुड़े लोग हैं, उन्होंने class implement करने में बहुत महियत लगाई थी, शायद कभी जिंदगी में class लिखा था, अब कोई नहीं लेकिन फिर भी वह ये सवाल आपसे पूछ सकते हैं, तो Might as well पढ़के जाना, Multilever Inheritance पढ़के जाना, जितने ज्यादा salary का job, उतने बेतो के सवाल, तो ये भी पढ़के चले ही जाना, नाइन्थ है Promises, Async, Await, Callback, इनके बीच के differences, इनके output के question, क्या आप समझते हो कि Await नीचे वाला सब कुछ then में चला जाता है, तो दो parallel requests कैसे करोगे, दो sequential requests कैसे करोगे, callbacks कैसे निकलोगे, खुद का promise implementation कैसे लिखोगे, ये भी question कई बार पूछते हैं लोग, अपना promise implementation कैसे लिखोगे, वो तीन state आप कैसे manage करोगे, तो एक दो coding questions तो या output questions तो आप इससे expect कर सकते हो, ये बिल्कुल favorite है लोगों का promise, callback, async await के around, output या programming questions पूछना, और दसवे number पे है debounce versus throttle, debounce और throttle काफी use होता है, क्योंकि जब आप input कर रहे हो, तो किसी भी तरह का चाहिए, वो type input हो, या clicked input हो, तो आपको देखना पड़ता है कि आप server को ज्यादा परिशान ना करो, इस case में बहुत important है कि आप user के behavior को समझ के सही tool सही जगा लगाओ, और इसमें और चीज़ और हो जाती है, एक तो समझदारी ज़ए होता है, दूसरा कि क्या आप इसका अपना version लिख पाते हो, अगेन ये coding question की तरह पूछा जाता है कई बार, देखने के लिए क्योंकि debounce लि इसको भी prepare करके चले जाना चाहिए, एक चीज़ समया जरूरी है कि डरना मत ये सब जब तुम coding कर लो, projects बना लो, सब कुछ सीख जाओ, तो अराम से 10 दिन में, 20 दिन में सब पढ़ सकते हो, सब समझ सकते हो, बना सकते हो, एकदम tension मत लेना, इंटर्व्यू देने भी अरुष ale हो, यहाओ, तो अरुदे लिए भी लगोफर lin Mouse